नमस्कार, आप देख रहे हैं India News, मैं हूं आपके साथ स्वाति ठाकुर। क्या आप भी अपने दोस्तों से बात करने के लिए ज्यादातर WhatsApp कॉलिंग का इस्तेमाल कर लेते हैं? आप भी उसे ज्यादा सही समझते हैं? अगर हाँ, तो इस खबर को जरा ध्यान से सुनेगा, क्योंकि ये खबर आपके लिए है। दरअसल जल्द ही देश में ऐसा सिस्टम लागू होने वाला है जिसके तहत WhatsApp Call करने पर आपको पैसे देने होंगे। आपको बता दें कि मोदी सरकार ने लोगों से राय जानने के लिए दूरसंचार बिल का मसौदा जारी किया है। बिल में ये पूछा गया है, कहा गया कि व्हाट्सएप, फेसबुक के जरिए कॉल या मैसेज भेजने की सुविधा को टेलीकॉम सेवा माना जाएगा। इसके लिए इन कंपनियों को लाइसेंस लेना पड़ेगा। अब क्यों पड़ी इसकी जरूरत, ये बहुत बड़ा सवाल है कि देश की टेलीकॉम कंपनियां लगातार इस बात की शिकायत कर रही थी कि व्हाट्सएप और फेसबुक जैसे प्लेटफॉर्म उपभोक्ताओं को मैसेज या कॉल करने की सेवा देते हैं, जिससे उन्हें काफी ज्यादा नुकसान होता है। इस टेलीकॉम कंपनी का कहना है कि उनकी सेवाएं टेलीकॉम सेवाओं के तहत आती हैं। इस मुद्दे पर लोगों की राय जानने के लिए बिल के जो मसौदे हैं उस पर सार्वजनिक उसे किया गया और 20 अक्टूबर तक बिल के प्रावधानों को लेकर लोग अपनी राय दे सकेंगे। लोगों को से जो भी राय मिलने के बाद बिल को संसद में पेश किया जाएगा। बिल में साइबर कार्ड को रोकने के लिए भी प्रावधान दिया गया है। अब आपको बता दें कि साइबर फ्रॉड जो है उसे रोकने के लिए भी बिल दूरसंचार मंत्री अश्विनी जी का कहना है कि साइबर फ्रॉड को रोकने के लिए जो बिल है इसमें प्रस्तावित जो बिल है ऐसे अपराधों की सजा बढ़ाने का प्रावधान किया गया है। आपको बता दें कि जामताड़ा, अलवर और नूह जैसे देशों में अलग-अलग इलाकों में फ्रॉड के लिए बदनाम हो चुके हैं। प्रस्ताव जो है, प्रस्तावित बिल जो है उसमें एक अन्य प्रावधान ये है कि कॉल करने वाले किसी भी व्यक्ति की पहचान अब कॉल रिसीव करने वाले व्यक्ति कर सकेगा। इसके लिए किसी ऐप डाउनलोड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। देश में डिजिटल सिस्टम को चुस्त दुरुस्त बनाने और उपभोक्ताओं के हित में सुरक्षा के लिए सरकार दूरसंचार बिल के अलावा निजी डेटा सुरक्षा बिल और डिजिटल इंडिया बिल के मसौदे पर काम कर रही है। तो दोस्तों, अब आपको इस बात के लिए तैयार रहना होगा, क्योंकि जब भी 20 तारीख को जब भी ये बात सामने आएगी, बिल संसद में पेश किया जाएगा ये प्रस्ताव, और उसके बाद हो सकता है कि आपको व्हाट्सएप, फेसबुक इन प्लेटफॉर्म से कॉल करने के लिए अब आपको पैसे देने पड़े। वहीं इसी तरह की तमाम वीडियोस के लिए आप जुड़े रहिए India News के साथ।